प्यारे बच्चों, NEET 2021 समाप्त हुआ। आपने हमने खूब मेहनत की, आप रात भर जग के पढ़ाई किए, अपना पूरा 100% दिया। टीम न्यू लाइट भी आपके साथ लगी रही, टेस्ट पेपर के माध्यम से, यूट्यूब के क्लासेज के माध्यम से, क्लासरूम के क्लासेज के माध्यम से, जिसमें रैपिड फायर भी था, क्वेश्चन भी हम लोगों ने डिस्कस किया, एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन किया। ये तो पता ही था कि पेपर एनसीईआरटी से आना था, वैसे ही हुआ। लेकिन बच्चों ने जिस तरह से परफॉर्म किया है, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। पिछली बार जब 355 एक बच्चे के आए तो लगता था यार किसी के 360 आ जाए, 355। हम लोगों ने एक सीरीज शुरू की थी बच्चों, मिशन 350 प्लस इन बायो। कहते हैं भगवान देता तो छप्पर फाड़ के देता है। कम से कम 150 बच्चों, बच्चे बता चुके हैं जिनके नंबर बायो में 350 के ऊपर हैं, और इतना ही नहीं, 2 दर्जन से ज़्यादा बच्चों के नंबर बायो में 360 आउट ऑफ 360 हैं। अभी भी लगता है क्या कमी रही हम लोगों से। आपने पेपर के बाद अपने आप को एनालाइज किया, उसी तरह से एक टीम, एक इंस्टीट्यूट, एक व्यक्ति, एक टीचर अपनी परफॉर्मेंस को, अपने डायरेक्शन को एनालाइज करता है। बच्चों, हम लोगों का 2 क्वेश्चन बैंक था, एनसीईआरटी 1, एनसीईआरटी 2 का। जब मुझे लगा कि पेपर एनसीईआरटी से ही बनना है तो मैंने एनसीईआरटी के हर लाइन से पेज नंबर डाल के क्वेश्चन बना दिए। एनसीईआरटी को पढ़ा गया, एक एक लाइन से क्वेश्चन बनाया गया, एग्जामिनर को भी यही करना था। और अच्छी बात यह हुई कि मोर देन 95% क्वेश्चन क्वेश्चन बुक से मैच कर गए। अंतर इतना था, कहीं वो चीज़ ऑप्शन में थी तो कहीं ये चीज़ क्वेश्चन में है। तो हमारे दो यंग और जुझारू साथी हैं, Manish sir, Shailendra sir. हम आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि क्वेश्चन बैंक कितना सिमिलर था इसको जरूर बताइए बच्चों को, ताकि NEET 2022 में जो बच्चे अपीयर होने जा रहे हैं वो किस डायरेक्शन में, किस लाइन में, किस लेंथ में अपनी तैयारी करें। तो बच्चों जरा सा देखिए इसको कि हमारा क्वेश्चन बैंक कितना सिमिलर था। इसमें कोई भी क्वेश्चन कहीं से लिए नहीं गए हैं, कोई भी क्वेश्चन किसी कंपटीशन से नहीं उठाए गए हैं, सारे के सारे सवाल फ्रेम किए गए हैं एनसीईआरटी को पढ़ के। तो थैंक यू सो मच बच्चों, इसको थोड़ा अच्छे से देखिए, इसको एनालाइज करिए, आपको जैसा लगे आप कमेंट भी करिए। Thank you so much. Welcome Shailendra sir.
Ji sir.
तो बच्चों, जैसा कि आपको डॉक्टर एस पी सिंह सर ने बोला कि हम लोग की बुकलेट कितनी सिमिलर है, तो वही हम लोग कंपैरिजन करेंगे और आप लोग देखिए कि कितनी सिमिलर है, क्योंकि एनसीईआरटी का जो सिलेबस है वही नीट फॉलो कर रहा है और हम लोगों की जो बुकलेट है वो भी एनसीईआरटी पर ही बेस्ड है। तो एग्जैक्टली 95% क्वेश्चंस, जैसा MANISH SIR ने बताया मुझे, जी यस, तो almost every question is being matched.
सर 95% एग्जैक्ट मैचिंग है, कुछ अप्लाइड है।
तो आइए देखते हैं हम लोग एनसीईआरटी 1 से हम लोग शुरू करेंगे। यूनिट वाइज क्वेश्चंस उसमें दिए हुए हैं, पेज नंबर वगैरह दिया हुआ है और बुकलेट का क्वेश्चन पेज नंबर सब आपको विद प्रूफ मिलेगा। तो आप लोग देखिए खुद ही कि कितना ये सिमिलर है। Hello everyone, welcome you all. बच्चों, NEET is over, NEET 2021, now we are going to focus on NEET 2022। तो बच्चों, आप लोगों का नीट का जो पेपर हुआ है उसको देखते हैं, हमारी बुकलेट जो लॉन्च हुई है इस पे कितना सिमिलर है। ऑलमोस्ट MANISH SIR कितना सिमिलर है ये?
95% क्वेश्चन सिमिलर है सर।
तो आइए देखते हैं, कंपेयर करते हैं हमारी बुकलेट। इधर ये नीट के क्वेश्चंस दिए हुए हैं, NEET 2021 में जो आए हुए हैं, और ये हमारी बुकलेट के क्वेश्चंस हैं। तो आइए देखते हैं कंपैरिजन हमारी बुकलेट से कितना सिमिलर है। तो MANISH SIR बता रहे हैं कि ऑलमोस्ट 95% क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 151 आज हम लोग डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी 1। देखते हैं एनसीईआरटी 1 में कितने क्वेश्चंस बुकलेट ये एनसीईआरटी 1 पे। इस बुकलेट की खासियत ये है कि इसमें चैप्टर वाइज सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी से ही फ्रेम किए गए हैं, यहाँ के फैकल्टीज ने फ्रेम किए हैं, और इसमें पेज नंबर भी आपका मेंशन्ड है, किस पेज नंबर से किस, अ, चैप्टर से क्वेश्चन वो फ्रेम किया गया है। तो आपको एनसीईआरटी रिवाइज करने में, एनसीईआरटी को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है बुक। क्यों MANISH SIR, है ना?
यस राइट सर। अगर देखा जाए जैसे पेज नंबर 1 है तो सर इससे क्वेश्चन बने हुए हैं इस बुकलेट में 3 क्वेश्चन,
हाँ, तो तीन क्वेश्चन आपके इसके पेज नंबर 1 के जो भी इंपॉर्टेंट लाइन है उनसे क्वेश्चंस इसमें फ्रेम कर दिए गए हैं।
यानी इसमें क्वेश्चन जो बने हुए हैं पेज वाइज बने हैं, हर पेज से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो से।
बस वही हम लोगों को चाहिए, एनसीईआरटी पे फोकस करना है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं पिछले 5-6 साल से एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं।
राइट सर।
तो आइए देखते हैं, कंपैरिजन अपना स्टार्ट करते हैं। Let's start our comparison. Question number 151, which one of the following belongs to the family Muscidae? ये क्वेश्चन पूछा गया था NEET 2021 में, और इसका आंसर हम लोग जानते हैं हाउस फ्लाई है।
हाउस सर जरा बताइए बच्चों को कि अपने बुकलेट से किस क्वेश्चन से मैच किया हुआ है।
और और ये क्वेश्चन हम लोगों के क्वेश्चन बुकलेट 1 ये एनसीईआरटी 1 के लिए है। ये क्वेश्चन नंबर 75 और ये पेज नंबर 10 पे ये दिया हुआ है क्वेश्चन। और ये जो क्वेश्चन आया था ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 11 से क्वेश्चन फ्रेम किया गया था।
यस सर।
तो आइए देखते हैं अब हमारी बुकलेट में ये क्वेश्चन नंबर 75 दिया हुआ है। पेज नंबर एक बार सर बच्चों को दिखा दीजिए, पेज नंबर है ये 10, क्वेश्चन नंबर 75।
75, which of the following common name family.
तो इसमें देखिए, इसमें मैन का दिया हुआ है, मैन की फैमिली हम लोगों को पता है होमिनिडी होगी, वीट की फैमिली पोएसी होगी, मैंगो की फैमिली एनाकार्डियसी है और हाउस फ्लाई मसीडी। तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स ही आपको मिल रहे हैं। तो हाउस फ्लाई मसीडी, तो जिन्होंने भी ये क्वेश्चन प्रैक्टिस किया हुआ है उनका ये क्वेश्चन 100% सही हुआ होगा। Now we move to our next question, question number 141। ये भी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर नंबर 2 है। ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 23 से नीट का क्वेश्चन था, ये फ्रेम किया गया है। इस साइड जो भी क्वेश्चंस हैं ये NEET 2021 में आए हुए क्वेश्चंस हैं, ये हमारे बुकलेट के क्वेश्चंस हैं। These are the questions which are from our booklet. तो let's compare this question. Fusion of protoplasm between two motile or non-motile gametes is called plasmogamy. Organisms that depend on living plants are called saprophytes. Some of the organisms can fix atmospheric nitrogen in specialized cells called sheath cells. Fusion of two cells is called karyogamy. तो इसमें करेक्ट ऑप्शन पूछा गया था, करेक्ट ऑप्शन इसका ये होगा, fusion of protoplasm between two motile और non motile gametes is called plasmogamy. और ये हमारा question booklet first question number 106, 47, 107, page number 21, 16 से मैच कर रहा है।
सर खास बात देखिए, इसमें जो मैचिंग हुई है हर लाइन की मैचिंग कराई गई है। जैसे कि पहला का मैचिंग आपका मिल गया, ये पहला वाला fusion of protoplasm between two motile और non motile gamete is called, यानी पहले का आपका मैचिंग मिल गया।
hmm, hmm. जी।
दूसरा वाला जो आपका ये वाला स्पेशलाइज सेल वाला है, एक इनकरेक्ट है यहाँ पे।
जी। हाँ।
हम लोगों ने पूछा था कि नॉस्टॉक में जो स्पेशलाइज सेल उसका नाम क्या है, आंसर हो गया हेट्रोसिस्ट।
सिस्ट।
और ये जो fusion of two cells is called, तो उसको हम लोग न्यूक्लियाई वाला है कैरियोगेमी, तो इससे मैच किया है fusion of two nuclei is called karyogamy.
तो एग्जैक्टली आपके ऑप्शंस भी मैच कर रहे हैं और क्वेश्चंस आपके लिए एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपका कवर कर रहा है।
सारे मैचिंग।
तो और ये क्वेश्चन नंबर हमारे पेज नंबर 21, 16, 21 पे दिए हुए हैं। फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म, जैसा मनीष सर ने आपको बताया, ये पहला वाला ऑप्शन है, इसको मैच कराया गया है। फिर स्पेशलाइज्ड सेल्स हेट्रोसिस्ट हैं, fusion of two nuclei is called karyogamy. तो ये सारे इसमें ऑप्शंस इसके मैच कर रहे हैं। आइए देखते हैं अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये नीट का फिर question, which of the following algae produce carrageen? और हमें सबको पता है carrageen is produce from red algae, और रेड एल्गी में भी एग्जांपल है इसका कॉन्ड्रस क्रिस्पस।
Red algae,
तो question matches with the question booklet 1, question number 30, page number 31।
same question,
अब ये देखिए exactly same question.
Carrageen is produced by, और answer is red.
So this is the beauty of this booklet. आप लोग इसको जरूर से परचेज करें, ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है बायो के लिए। तो कैरागीन इज प्रोड्यूस्ड बाई, इसमें भी आपका red algae, correct. Now we see our next question. Genera like Selaginella and Salvinia produce two kinds of spores. Such plants are known as. So we all know Selaginella and Salvinia, these are example of pteridophytes and these are heterosporous. तो heterosporous हो गया NCERT 1 page number 38 से ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। नीट के जो भी क्वेश्चंस हैं आपको एनसीईआरटी से ही मिलने वाले हैं। Almost 99% questions were from NCERT।
इस बार भी
तो NCERT 1 page number 38 से क्वेश्चन नंबर 133, पेज नंबर 39 ये हमारी बुकलेट से ये मैच कर रहा है।
और ये सर एग्जैक्ट मैचिंग हो रही है कि देखिए सिलेजिनेला एंड साल्विनिया आर,
देखिए एग्जैक्टली वही है,
तो ये हो जाएगा आपका answer both are hetero.
बहुत heterosporous. Very good. Now next question, ये नीट का question, which of the following algae contains mannitol as reserve food material? तो mannitol, laminarin, we all know this is reserve food material of brown algae, और ब्राउन एल्गी का एग्जांपल इसमें दिया हुआ है Ectocarpus. So correct answer is Ectocarpus. और ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 32 33 से फ्रेम किया गया है। Question matches with question booklet 1 page number, question number 50 page number 33।
Question number sir देखिए इसमें यहाँ पे एग्जाम्पल पूछा था, हम लोगों ने जो क्वेश्चन फ्रेम किया है ब्राउन एल्गी में फूड इज स्टोर्ड एज, तो इसमें मैनिटॉल लेमिनेरिन दोनों आंसर हो जाएगा। अगर लेमिनेरिन दिया रहता तब भी ये मैच कर जाता।
तो अभी आपका एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपकी कवर हो रही है इस क्वेश्चन में। Now we see our next question, gemmae are present in. तो gemmae as we all know these are asexual green multicellular buds. आप लोगों को कई बार डिस्कशन में बोला हुआ है, some liverworts is the correct answer. ये नीट का क्वेश्चन है, ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 35 से। Question matches with the question booklet 1 question number 91 92 page number is 36।
तो सर एक इसमें दो क्वेश्चन से मैच कर रहा है। पहला क्वेश्चन में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप्स पूछा गया लिवरवर्ट में, जैसे कि फ्रेगमेंटेशन हो गया आपका, जेमी हो गया।
Fragmentation भी है, जी जी।
दूसरा जेमा कप्स और जेमी के बारे में पूरा स्टेटमेंट दिया हुआ है।
आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन भी इसमें कवर हो रही है। जेमी जब हम लोगों को पता है रिसेप्टिकल्स होंगे जेमा कप्स जिसमें ये प्रोड्यूस होते हैं, तो उसके बारे में भी आपको इसमें इंफॉर्मेशन, आपकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो एनसीईआरटी से ही है वही आपको इसमें हमारी बुकलेट में कवर हो रहा है।
हम्म।
तो बहुत ही बेनिफिशियल बुक, बहुत ही प्यारी बुक है। प्लीज़ आप लोग अगर इसे पसंद करें और तो इसे ज़रूर लें।
अगले क्वेश्चन पे चले सर।
Now we see our question number 160, metamerism. Metamerism is, we all know, Annelida, canal system present in Porifera, comb plates present in Ctenophora and cnidoblast is characteristic cell of Coelenterata.
Sir इस बार खास बात रही कि या तो पहली मैचिंग शुरू से मैच कर जा रही थी या लास्ट वाले से भी कभी-कभी मैचिंग करने का एक टेक्निक होता है।
हाँ।
पहले के साथ साथ हम लोग को लास्ट को भी मैच कर लेना चाहिए,
हाँ, तो मनीष सर ने जैसा आप लोगों को बताया कि सिर्फ आप पूरा पूरा क्वेश्चन ही मत अटेम्प्ट करिए, जल्दी सॉल्व करना है तो थोड़ा सा ट्रिक भी इसमें अप्लाई कराइए।
स्ट्रेटजी रहना चाहिए। अब जैसे देखिए डी की मैचिंग वन के साथ है, सिर्फ सेकंड ऑप्शन में ही डी के साथ वन मैचिंग है आपका मैच,
हम्म, यस, वेरी गुड। तो थोड़ा सा आपको ट्रिक भी अप्लाई करना होगा, क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, जल्दी कैसे सॉल्व करना है, सिर्फ क्वेश्चन को याद करने से ही काम नहीं चलने वाला है, तो क्योंकि आप,
क्योंकि कई सारे बच्चे बोल रहे थे पेपर इस बार सर बायो में लेंदी था मैचिंग की वजह से।
हाँ, तो आपको थोड़ा सा ट्रिक अप्लाई करोगे तो आपका काफी टाइम उसमें सेव हो सकता है। आइए अब देखते हैं इसको हम क्वेश्चन से, बुकलेट क्वेश्चन से कितना मैच कर रहा है। ये एनसीईआरटी 1, 49, 50, 51, 52 से फ्रेम किया गया था नीट में, और हमारी बुकलेट में ये क्वेश्चन नंबर 33, 70, 53, 42 से मैच कर रहा है। पेज नंबर है 50, 53, 51, 51।
जैसे सर पहली मैचिंग मेटामेरिज, पहला क्वेश्चन एक बना मेटामेरिज इज फाउंड इन,
यस,
दूसरा है आपका सर कॉम्प्लेट्स, तो दूसरा क्वेश्चन टीनोफोर में कॉम्प्लेट का काम क्या है।
हम्म, तो आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन ही दिए जा रही है कि कॉम्प्लेट्स जो होंगी ये लोकोमोशन में हेल्प करती हैं, तो यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपकी कवर हो रही है।
एक मैचिंग है निडोब्लास्ट के साथ, तो ये क्वेश्चन निडोब्लास्ट से मैच कर रहा है, और एक कैनाल है यानी central body canal in Porifera canal system से है, तो ये हो जाएगा आपका इस
यस, तो, तो ये हमारे क्वेश्चंस मैच कर रहे हैं।
मैच कर रहा
Which one of the following organism bears hollow and pneumatic long bones? तो hollow and pneumatic long bones we all know this is present in Aves, और यहाँ पर आंसर दिया हुआ है नियोफ्रॉन। नियोफ्रॉन क्या है? वल्चर है ये, और ये एनसीईआरटी 1 58 59 से, और ये क्वेश्चन बुकलेट फर्स्ट के क्वेश्चन नंबर 212 से मैच कर रहा है, पेज नंबर 65।
है। जैसे इसमें सर 212 क्वेश्चन जो था long bones in Aves birds में क्या होगा, तो इसमें न्यूमेटिक नहीं देखें, hollow with air cavities.
Yes, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में पूछा गया hollow and pneumatic long bones, तो यहाँ पर hollow with air cavities, exactly same concept पे almost similar question. Now we move to next question, question number 10, 175. This is matching question. Physalia, Physalia we all know Portuguese man of war. तो ए का सेकंड दो ऑप्शंस में है, सेकंड और फोर्थ। और Limulus, Limulus is known as king crab, living fossil.
B is third. तो ये भी दो ऑप्शंस में Ancylostoma, Ancylostoma we all know hookworm, C is fourth. तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा सेकंड। और ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 50, 52, 53, 54 से, और हमारी बुकलेट में ये क्वेश्चन नंबर 64, 121, 132, 98 से मैच कर रहा है। पेज नंबर ये 52, 57, 58, 55।
तो सर इसमें दो क्वेश्चन से मैच जो कर रहा है हमारे, पहले दो क्वेश्चन सामने है, अभी नेक्स्ट मिलेगा।
हम्म। जी
तो पहले में देखिए जैसे Portuguese man of war, scientific name क्या है उसका, सारे मतलब जितने भी साइंटिफिक नेम्स हैं, तो एक मैचिंग इससे हो रही है।
फाइव। हाँ, तो बच्चों scientific name, common name, these are very important examples, क्योंकि इसमें मैचिंग काफ़ी ज़्यादा फ्रेम की जाती है। तो हमारी बुकलेट में भी इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जो नीट के पैटर्न पर ही है।
और साथ ही साथ जैसे लिमुलस, एपियस, बॉम्बिक्स, लैसिफर का क्या नाम है, ये भी हमारे बुकलेट में दिया हुआ है।
जी
बाकी सर जो दो मैचिंग और हैं उससे एक मैचिंग तो हम लोगों ने इसका मोलस्का का मेंबर का कराया हुआ है, और दूसरा आपका एस्केरिस, टीनिया, वुचेरेरिया, एंकाइलोस्टोमा को क्या कहते हैं।
यस, एंकाइलोस्टोमा, जो एंकाइलोस्टोमा उसमें ऑप्शन दिया हुआ था उसको भी इसमें मैच किया हुआ है,
यानी बच्चा अगर ये चार क्वेश्चन करता है तो सारे फाइलम्स के।
तो उसके काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स कवर हो जाएंगे। तो देखिए ये बुकलेट की beauty. Now next question 182, animal kingdom से ये metagenesis is observed in helminths, और इसमें पूछा गया है करेक्ट ऑप्शन। तो metagenesis, metagenesis we all know this is present in alternation of generation है, ओबेलिया में प्रेजेंट है।
ओबेलिया
Echinoderms are triploblastic and coelomate animals, correct है। Roundworms have organ system level of body organization, correct. Comb plates present in Ctenophora help in digestion. तो आपको पूरा स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ना होता है, क्योंकि ये तो सही दिया हुआ है टीनोफोरा में, बट लास्ट में इन्होंने कंफ्यूज कर दिया और कई बच्चों का ये गलत हो गया।
ये गलत हो, बच्चे ऐसे ही गलत करते हैं सर।
डाइजेशन नहीं, लोकोमोशन होता है। Water vascular system is characteristic of echinoderms, तो ये भी करेक्ट है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है वो इनकरेक्ट है, बी, सी और ई, ये ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, थर्ड। और ये क्वेश्चन हमारे क्वेश्चन से मैच कर रहा है 62, 25, 70, 138 और क्वेश्चन नंबर 52, 49, 53, 58 पेज नंबर पर ये दिया हुआ है।
तो सर जैसे बासठ जो क्वेश्चन है वो निडेरियन के बारे में जो भी चीज़ें, जैसे कि आपका मेटाजेनेसिस की बात कर रहा है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, पॉलिप से मेटसा, मेटसा से पॉलिप।
जी हम्म, जी जी हम्म,
दूसरा क्वेश्चन है सिलोमेट के बारे में।
जी
तीसरा है कॉम्प्लेट्स हेल्प इन टीनोफोर्स, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका आपका लोकोमोशन।
जी जी हाँ, यहाँ पर डाइजेशन दिया हुआ था, तो आप तो एग्जैक्टली क्वेश्चंस ऑप्शंस मैच कर रहे हैं।
तो यहाँ पे देखिए सर डाइजेशन दिया हुआ है, तो यानी उसको हम लोग मैच कर रहे हैं। और ये यस राइट सर।
138 वाटर वेस्कुलर सिस्टम किसमें पाया जाता है? इकाइनोडर्म्स।
इकाइनोडर्मेटा, और इसके फंक्शंस भी यहाँ पे पूछे हुए हैं, तो आपका एडिशनल पॉइंट्स, एडिशनल तैयारी भी हो रही है। क्वेश्चन नंबर 114, ये नीट का question, diadelphous stamens are found in. तो डायडल्फस स्टामेन हम लोग सभी को पता है, डायडल्फस मतलब फिलामेंट्स फ्यूज हो जाते हैं दो बंडल्स में, तो डायडल्फस, डायडल्फस कंडीशन जो हो गई फैबेसी में प्रेजेंट है पी।
दो बंडल मटर फैबेसी हो जाएगी सर।
और ये हमारा क्वेश्चन नंबर 159 पेज नंबर 82 से मैच कर रहा है
सर जो मैचिंग यहाँ पे हम लोगों ने कराया है, मैचिंग करके कराया है, सिर्फ डाई एडल्फस नहीं, अगर मोनो एडल्फस भी पूछता या पॉली एडल्फस भी पूछता तब भी हम इसकी मैचिंग कराते।
जी, वही तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, रिलेटेड पॉइंट्स वो भी आपके कवर होते हैं इस बुकलेट में। देखिए इस क्वेश्चन को जी,
इसमें आपका आईपीपी टेलस भी मैच हो जाएगा, मोनोएडल्फस, डाइएडल्फस, पॉलीएडल्फस, यानी इस पोर्शन से कोई भी क्वेश्चन बनता इस क्वेश्चन से मैच जरूर करता है,
एंड पॉलीएडल्फस, यस जी, तो काफ़ी helpful. Question number, match column 1 with column 2, और इसमें फ्लोरल फार्मूला दिया हुआ है, ब्रासिकेसी, लिलिएसी, फेबेसी, सोलेनेसी, इनसे मैच करना है। और इसमें पहला जो दिया हुआ है ये डायडल्फस कंडीशन, जहाँ पर जो पिक्यूलियर फीचर होता है उससे मैच करना होता है, तो ये फेबेसी में प्रेजेंट है, ए इज थर्ड, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें ए का थर्ड ऑप्शन है, तो आप सीधा इसमें डायरेक्ट फोर्थ ऑप्शन टिक कर दीजिए, आपका टाइम सेविंग हो जाएगा।
कर सकते। सर जो मैच कर रहा है क्वेश्चन बुकलेट से, चार क्वेश्चन यानी चारों फैमिली के बारे में, एक तो फ्लोरल डायग्राम और साथ साथ फ्लोरल फार्मूला किससे रिलेटेड है याद करवाने के लिए आपका, जैसे क्वेश्चन नंबर 212 और 223 में आपका ये आपका देखिए फ्लोरल फार्मूला दिया है फेबेसी का।
यस, फार्मूला, यस,
नेक्स्ट सर आपका ये आपका दे दिया है the given floral formula of family, ये आपका सोलेनेसी का है,
तो आपके एनसीईआरटी में जो भी फैमिलीज हैं उन पे questions, floral formula, floral diagram, जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो सब आपके कवर हो जा रहे हैं, क्योंकि इसमें ब्रासिकेसी वैसे फैमिली तो नहीं दी हुई है, बट उसका डायग्राम दिया हुआ और उसका नीचे फ्लोरल फार्मूला भी लिखा हुआ, तो वो भी हम लोगों ने कवर किया है।
हाँ आपका लिलिएसी का, इन चार क्वेश्चन से कवर हो जाएंगे डायग्राम में।
Now next question, anatomy of flowering plant से, ये भी मैचिंग क्वेश्चंस था। Lenticels, cork cambium, secondary cortex, cork. तो we all know cork cambium is phellogen, lenticels are mean for exchange of gases. अभी दो ऑप्शन को देख लें, ए थर्ड ये पहले में ही दिया हुआ है, ए थर्ड बाकी में किसी में है ही नहीं, तो और हम इजीली मैच हो जा रहा है।
ऐसे ही मैचिंग थी सर।
तो लेंदी जरूर था, बट अगर आप थोड़ा सा ट्रिक अप्लाई करोगे, थोड़ा सा अपना ब्रेन अप्लाई करोगे तो आप टाइम सेविंग कर सकते हो, जैसा कि मनीष सर ने आपको ट्रिक बताई।
और इसको देखें या फिर लास्ट ऑप्शन जो था वो मैच कर रहा था।
कि या तो आगे से मैच कर रहा था या पीछे वाले।
तो क्वेश्चन नंबर 189, 194, 198, पेज नंबर 108 से है ये।
तो सर 189 पे आपका कॉर्क कैम्बियम के बारे में दिया हुआ है, 194 में कार को क्या कहलाए, और साथ ही साथ आपका फेलोजन क्या करेगा, आउटर साइड क्या बनाएगा और इनर साइड क्या बनाएगा।
यस जी जी। तो पूरा कॉन्सेप्ट आपका इन क्वेश्चंस में कवर हो रहा है कि फेलोजन जो है वो आउटर साइड पे क्या कट, कट करेगा तो क्या बनेगा, इनर साइड पे क्या, एडिशनल जो पॉइंट्स हैं उससे जो पूछे जा सकते हैं वो भी आपके कवर हो रहे हैं। Match list 1 with list 2, cells with active cell division capacity, meristematic tissue A का होगा सेकंड, और यहाँ पर ए का सेकंड, ये सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, फोर्थ सिर्फ एक ऑप्शन में दिया हुआ है।
पहली मैचिंग
Tissue having all cells similar in structure and function, this is simple tissue, we all know B is fourth, तो करेक्ट है ये। तो यहाँ पर टाइम सेविंग, और एनसीईआरटी 186, 87 से था ये, और हमारी बुकलेट में देखिए ये
क्वेश्चन नंबर 8 से मैच कर रहा है, 35, 56, 57 एंड 52। इतने ज़्यादा क्वेश्चन मैच कराने का सर मोटिव ये था कि ये ऑप्शन में दिया हुआ है, मैचिंग टाइप का है।
हम्म।
जैसे आपका पहला है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, तो इससे क्वेश्चन नंबर 8 से मैच कर रहा है। सिंपल टिश्यू के बारे में डिफिनीशन दी हुई है तो इससे मैच कर रहा है। बाकी सर आपका कॉम्प्लेक्स टिश्यू कैसा है, इसके बाद कॉम्प्लेक्स टिश्यू में क्या क्या होगा एग्जाम्पल्स, और स्टोन सेल का था इसके लिए, तो सारी मैचिंग आपके।
और स्क्लेरेट्स के बारे में भी दिया हुआ है, सारे ऑप्शंस कवर हो रहे हैं आपके। Next question, select the correct pair. In dicot leaves, vascular bundles are surrounded by large thick walled cells, cells of medullary rays that form part of cambial ring, interfascicular cambium, loose parenchyma cells rupturing the epidermis and forming a lens-shaped opening in bark, large colorless empty cells in the epidermis of grass leaves. Correct pair पूछा गया है और इसको देखिए हमारे क्वेश्चन नंबर 163, 176, 198 से मैच कर रहा है। पेज, पेज नंबर है ये 106, 107, 108, 106।
तो सर ये जो मैचिंग कर रही है, तो पहला देखिए एक आपका वैस्कुलर बंडल डाइकॉट लिप्स में सेम है, आपका क्या होगा।
जी
दूसरा सर मेडुलरी रेज के बारे में दिया हुआ है तो उससे मैच कर रहा है हमारा क्वेश्चन।
जी।
तीसरा सर फेलोजन कट करेगा पैरेन्काइमेटस सेल किस तरफ क्या। नेक्स्ट सर आपका बुली फार्म सेल उसमें दिया हुआ था एक मैचिंग, तो उसके बारे में है। और बुली फार्म सेल्स कैसे मॉडिफाइड होती है किसमें, उसके बारे में भी दिया हुआ था।
तो सारी इंफॉर्मेशन जो भी क्वेश्चन पूछा गया है आपका उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है that is all being covered in our questions.
Sir मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ, इसमें ऐसा मैचिंग इसलिए हो रही है क्योंकि पेपर बनता है एनसीईआरटी से, और इसमें जो क्वेश्चन फ्रेम हुआ है प्योरली एनसीईआरटी के लाइन से फ्रेम हुआ है, इस वजह से मैचिंग होने की संभावना और भी बढ़ जाती है।
जी जी हाँ जी जी।
Now structural organization in animals. Which of the following characteristics is incorrect with respect to cockroach? Hypopharynx lies within the cavity enclosed by the mouth parts. In female, 7th and 9th sterna together form a genital pouch. 10th abdominal segment in both sexes bear a pair of anal cerci. Ring of gastric ceca is present at the junction of midgut and hindgut. This is not hindgut, this is foregut and midgut. तो ये ऑप्शन यहाँ पर इनकरेक्ट है। और ये देखते हैं हम लोग अपनी बुकलेट के किस क्वेश्चन से मैच कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 139, 147, 149, 150 एंड 156। पेज नंबर है 125, 126, 127। और ये वाला जो क्वेश्चन neet में पूछा गया था ये एनसीईआरटी के पेज नंबर 111, 112 और 113 से।
सर जो 139 में कॉकरोच के माउथ पार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है, जैसे वो हाइपोफैरिंक्स है।
जी, हाइपोफैरिंक्स।
उसके बाद सर आपका जैसे सेवन्थ स्टर्नम वगैरह दिया है उससे रिलेटेड है, कौन सा स्टेटमेंट करके दिया है।
जी। जी।
एनल सरकाई के बारे में दिया हुआ है तो 149 उससे मैच कर रहा है आपका।
जी। करेक्ट।
फिर एनल सरकाई मेल में है कि फीमेल में है, ऐसा भी क्वेश्चन बना हुआ है।
यस।
और साथ साथ हिपैटिक सीका किस जंक्शन में पाया जा रहा है, उसका नंबर क्या है, ये हम लोग फिल इन the blank.
यस। नंबर। तो एडिशनल इंफॉर्मेशन भी, पूरा क्वेश्चन तो कवर हो ही रहा है, प्लस आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन जो भी एनसीईआरटी में इंपॉर्टेंट है that is being covered. Now question number 189, identify the types of cell junctions that help to stop the leakage of the substance across a tissue and facilitation of communication with neighboring cells via rapid transfer of ions and molecules. So we all know कि एक जो होगा वो टाइट जंक्शन होगा, दूसरा जो होगा वो गैप जंक्शन होगा। तो tight and gap junctions respectively. और ये देखते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 29, 36, पेज नंबर 114, 118। और ये जो क्वेश्चन है ये भी आपका एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 102। तो अभी तक आपने जो भी क्वेश्चंस देखे they were all from the NCERT, और हमारी बुकलेट से भी ये काफी कुछ मैच कर रहे हैं।
सर पहला क्वेश्चन हम लोगों ने मैचिंग टाइप का लिया हुआ है 29 से जो मैच कर रहा है बुकलेट का, जैसे कि गैप जंक्शन क्या काम कर रहा है, एधरिंग जंक्शन क्या कर रहा है, टाइट जंक्शन क्या कर रहा है।
जी जी।
तो आंसर तो इसी से मिल गया आपका कि गैप जंक्शन और टाइट जंक्शन के बारे में पूछा है।
हम्म, और क्या
एक क्वेश्चन और हम लोग 63 से भी मैच कराए हैं, जो which of the following is not true, not true करके एक ऑप्शन लेके रखे, उससे मैच कराया।
जी। फिर following are the statements about prostomium of earthworm. ये पिछला क्वेश्चन भी इसी से था जो इससे पहले भी हम लोगों ने देखा था स्लाइड में, हमारी बुकलेट में।
हाँ।
It serves as a covering of for mouth, पेरिस्टोमियम और प्रोस्टोमियम दोनों में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। Peristomium is first segment and prostomium जो हुड होगा उसके लिए यूज किया जाता है। तो it serves as a covering, it helps to open cracks, it is one of the sensory structure, it is the first body segment. This is incorrect, बाकी तीन करेक्ट हैं। और देखते हैं ये हमारे क्वेश्चन से कौन सा बुकलेट के मैच कर रहा है। 63 60 पेज नंबर 118।
63 एंड 64। तो सर जैसे विच इज not true जो अभी पहले ही दिखा था हम लोगों ने।
जी जी,
और दूसरा सर है first body segment
एग्जैक्टली आपका क्वेश्चन वही ये दिया हुआ
फेरिडेमा इज नोन एज, जल्दी मिलता नहीं सर ये क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा अब पेरिस्टोम।
जी। तो ये आपका एनसीईआरटी से, चूंकि हमारी टीम ने एनसीईआरटी की एक एक लाइन को कवर किया हुआ है, इसीलिए ये एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं।
बहुत सारे बच्चे अगर जिन बच्चों ने इस क्वेश्चन बैंक को सॉल्व किया होगा ये क्वेश्चन 100% उनका सही गया होगा।
जी जी जी। Now next question, which of the following is an incorrect statement? Incorrect statement पूछा गया है। Macrobodies are present both in plant and animal. The perinuclear space forms a barrier between the materials present inside the nucleus and that of the cytoplasm. Nuclear pores act as passages for proteins and RNA molecules in both directions between nucleus. Mature sieve tube elements possess a conspicuous nucleus and usual cytoplasmic organelles. तो न्यूक्लियस हमें पता है कि इसमें ये एब्सेंट होता है सीव ट्यूब एलिमेंट्स में, जैसे कि एरिथ्रोसाइट्स हैं उसमें भी एब्सेंट होगा। तो ये देखते हैं हमारे क्वेश्चन बुकलेट के क्वेश्चन नंबर 138, 120 और 179 से मनीष सर आपको बताएंगे किस तरह मैच कर रहे हैं।
सर ये क्वेश्चन तो हम सॉल्व, अ, क्वेश्चन बैंक से मैच तो कर रहा है, लेकिन आपका एक एक्सपीरियंस साझा करना चाहेंगे कि आ, आप लोगों ने क्वेश्चन बनाया था बीटी में, जिसका मैचिंग हम लोग करेंगे आगे चल के दिखाएंगे हमारे टेस्ट सीरीज से कितना मैच हुआ है,
जी जी हाँ, अभी हम लोग इसके बाद एक वीडियो और अब इसमें अपलोड करने वाले हैं कि हमारी जो टेस्ट सीरीज थी जो हम लोगों ने डिस्कस किए उस टेस्ट सीरीज से ये नीट का पेपर कितना सिमिलर था।
कितना मैच कर रहा है। तो आपको सर क्वेश्चन याद होगा कि एक क्वेश्चन बनाया गया था हम लोगों ने कि किसमें न्यूक्लियस एब्सेंट होगी, वो एनिमल सेल दिया था, याद आ रहा होगा, जिसमें बच्चों, बहुत सारे बच्चों ने बोथ 1 एंड 2 किया था, सीव 2 को भी कंसिडर कर लिया था।
जी हाँ जी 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 हाँ जी जी जी
तो इस टाइप के भी क्वेश्चन हम लोग डायरेक्ट बनाते हैं। फिलहाल मैच करते हैं सर 138 से। देखिए माइक्रो बॉडीज के बारे में पूछा गया है, जो पहले स्टेटमेंट को हम लोग वेरीफाई करते हैं।
जी
Which of the following is true, तो ये आपका outer membrane of nucleus membrane, जो ये nuclear membrane peri nuclear space के बारे में उसको वेरीफाई करता है।
जी
मैच्योर सीव एलिमेंट प्रोसेस, तो क्या क्या मिलेगा, नो न्यूक्लियस, इसको वेरीफाई कर रहा है आपको।
जी पूरा एग्जैक्टली आपका क्वेश्चन जो है वो इन कॉन्सेप्ट से कवर हो रहा है, इन क्वेश्चन से कवर हो रहा है। आइए देखते हैं next question. Match list 1 with list 2। Cristae, thylakoid, centromere, cisternae.
तो cristae, as we all know, this is present in mitochondria. तो disc shape से primary constriction chromosome, disc shape से in Golgi apparatus, infoldings in mitochondria. A is third, और ए थर्ड जो है ये सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है।
तो मैचिंग सर आसान आई थी।
मैचिंग इस बार जो थी बहुत ही ट्रिकी यूज की गई थी, आपको पूरे ऑप्शंस मैच करने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ एक ही अगर आपकी पहली मैचिंग मिल रही है तो आपका टाइम डेफिनेटली सेव हो रहा है।
सर ये जो मैच कर रहा है हमारे क्वेश्चन बैंक के बुक क्वेश्चन नंबर 128, 94, 87 एंड 77, जो हमारे इस पेज बैंक क्वेश्चन बुकलेट का जो पेज नंबर है 150, 147, 146 और 145 पे दिया हुआ है।
जी। जी।
पहला देखिए सर प्राइमरी कंस्ट्रक्शन के ऊपर है, यानी कि सेंट्रोमियर की बात कर रहे हैं आपका।
जी। हम्म।
दूसरा है which of the following is true about chloroplast. Chloroplast यानी थैलाकॉइड वगैरह में जैसे सिस्टर्नी ग्रेना थैलाकॉइड, उसके बारे में बात किया गया सर।
जी जी।
नेक्स्ट आपका सर माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, और दूसरा सर गोल्गी, यस सर पहला ही ऑप्शन क्रिस्टी है।
जी। क्रिस्टी वर्ड देखिए, क्रिस्टी ऑप्शन उसमें पहले ही दिया हुआ है।
और माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में सारी पॉइंट दिया गया है, एटीपी प्रोडक्शन क्या है, साथ ही साथ एक गोल्जी बॉडीज के बारे में भी सारी पॉइंट दिया गया।
जी। जी।
सिस्टर्नी तो छोड़िए सर, इवन डायमीटर भी दिया हुआ है, ये आपका माइक्रोमीटर में है 0.5 टू 1 माइक्रोमीटर, तो यानी ये आपका पूरा दिया हुआ।
हाँ। जी। जी जी। तो देखिए आप लोग एग्जैक्टली आपके ऑप्शंस मैच कर रहे हैं। Now we see next question. When the centromere is situated in the middle of two equal arms of chromosome, the chromosome is referred as. अगर क्रोमोसोम में दोनों आर्म्स बराबर हैं और ये यहाँ पर बीचों बीच में है तो इसको मेटासेंट्रिक बोलेंगे। ऑप्शन होगा यहाँ पे मेटासेंट्रिक। ये देखते हैं हमारे क्वेश्चन बुकलेट से किस तरह मैच कर रहे हैं।
सर ये क्वेश्चन नंबर 131 से मैच कर रहा है, और इसमें देखिए मेटासेंट्रिक के बारे में सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक सबकी मैचिंग कराया गया।
जी। तो इस कॉन्सेप्ट से जो भी क्वेश्चंस ऑप्शंस हैं वो सारे आपके एक ही मैचिंग में मिल रहे हैं।
यानी इस पोर्शन से सर या तो सब मेटासेंट्रिक पूछता, टीलोसेंट्रिक पूछता, एक्रो, कुछ भी इस क्वेश्चन से मैच कर जाता
जी वही टेलोसेंट्रिक या एक्रोसेंट्रिक। जी। 153 the organelles that are included in the endomembrane system. तो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम ये आप लोगों को पता ही है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी कॉम्प्लेक्स, लाइसोसोम और वैक्यूल्स।
वैक्यूल।
तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो होगा endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome and vacuole is correct. और ये एनसीईआरटी के ही लाइन से फ्रेम किया हुआ नीट का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 132, 133 से, और हमारी बुकलेट के ये क्वेश्चन नंबर 71 से पेज नंबर 145।
सर 71 पे जो बुकलेट में क्वेश्चन था उसमें था endomembrane system of eukaryote does not consist of, यानी इसमें जो दिया है जो ना दिया है।
हम्म, तो एक ऑलमोस्ट सिमिलर मैचिंग है बस।
तो जैसे कि आपका इसमें आंसर हो जाएगा आपका लाइसोसोम है, वैक्यूल है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी है, है क्या नहीं आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, पेरोक्सिसोम।
यस।
क्वेश्चन नंबर 103, ये बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर से है। Which of the following are not secondary metabolites in plants? कौन से सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स नहीं है? तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स जो नहीं है वो अमाइनो एसिड्स और ग्लूकोज होंगे, बाकी सब सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं। और ये क्वेश्चन नंबर 51, 53 और पेज नंबर 158 हमारी बुकलेट से और एनसीईआरटी 1 के पेज नंबर 146 से नीट ने ये फ्रेम किया था।
सर जो इसमें मैचिंग कराई गई थी, पहला तो एक तो which of the following is not a polymeric substance, यानी रबर, सेलुलोज, गम्स, इन सबको मिला के मैच करा गया।
yes
दूसरा क्वेश्चन तो सेम है, देखिए आप, which of the following is not secondary metabolites, which of the following is not a secondary metabolite.
ji hmm, ji,
तो इसमें मॉर्फिन, कोडीन, कनकनावलिन, लेमन ग्रास ऑयल या ऑल आर हम लोग हाँ मैच करा
तो इसमें सारे ही आपके जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं वो सारे इसमें कवर कर दिए गए हैं। Match list 1 with list 2, ये भी मैचिंग क्वेश्चन है बायोमोलिक्यूल्स का। और प्रोटीन में बॉन्ड्स पूछे गए हैं, पेप्टाइड बॉन्ड्स प्रोटीन में प्रेजेंट हैं, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स किस में प्रेजेंट होगा, ये हमारा प्रेजेंट है पॉलीसेक्राइड्स में, और न्यूक्लिक एसिड में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो अगर मैचिंग की जाए तो ए इज फोर्थ, तो यहाँ पर दो ऑप्शंस में मैच कर रहा है। B unsaturated fatty acid, unsaturated fatty acid में C double bond C, B is first. तो दो ऑप्शन ही मैच करने से हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि ये ए इज फोर्थ और बी इज फर्स्ट, ये सिर्फ फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है। और एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 144, 151 से ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया था। अब मनीष सर आपको बताएंगे कि बुकलेट के किस पेज नंबर से है ये।
सर ये जो मैच कर रहा है हमारे दो क्वेश्चन से मैच कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 101 और 102 से।
जी हम्म
101 में पेप्टाइड बॉन्ड की इंफॉर्मेशन दी गई है और दूसरा पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी गई है अमीनो एसिड में कैसे।
जी जी, पेप्टाइड बॉन्ड किस तरह से फॉर्म होगा, किसके अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप के बीच में, जैसा हम लोग जानते ही हैं, तो पूरा आपका करेक्ट।
यस राइट। और दूसरा दूसरा सर आपको दिया है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से।
जी
तो इससे इन दोनों क्वेश्चन से आप पूरा कंप्लीट मैचिंग कर सकते हैं।
yes correct. Next question, following are the statement with reference to lipids. Lipids have only single bonds are called unsaturated. तो जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है हम लोगों को पता है these are saturated and these are solids at room temperature. Lecithin is a phospholipid, ये सही है। ट्राईहाइड्रोक्सी प्रोपेन इज ग्लिसरॉल, ये भी सही है। Palmitic acid has 20 carbon atoms including carboxyl carbon. Arachidonic acid has 16 carbon atoms. और यहाँ पर पूछा गया गया करेक्ट आंसर पूछा गया है। और आइए देखते हैं ये हमारे बुकलेट से किस तरह से मैच कर रहा है।
तो सर जैसे इसमें पहली मैचिंग तीन क्वेश्चन से मैच कर रहा है, twenty third, twenty five and thirtieth.
जी
पहला जो सर पामेटिक एसिड और अरेकिडोनिक, यानी ये दोनों ऑप्शन से आपका हो गया।
जी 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 हाँ, ये अब बेस होना चाहिए
इसमें तो उल्टा कर दिया है, यहाँ 16 होना चाहिए, यहाँ 20 होना चाहिए। यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट पूछ लिए पामेटिक में और एरेकिडोनिक में कितना है।
बस।
फिर ग्लिसरॉल के बारे में, ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन है, हम लोग डायरेक्ट पूछें कि ग्लिसरॉल को और क्या कहा जाएगा।
जी। प्रोपेन। जी।
और एक लास्ट जो मैचिंग है, फास्फोलिपिड का कौन सा एग्जाम्पल है, आंसर क्या है आपका, लेसिथिन, मैच हो गया।
लेसाइथिन। तो एग्जैक्टली आपके सारे ऑप्शंस यहाँ पर कवर हो रहे हैं। Question number 155, identify the incorrect pair. Incorrect pair आपको मैच करना है और abrin, toxin, lectins, concanavalin A, drugs, ricin. Abrin and ricin we all know these are toxins. तो ड्रग्स में विनब्लास्टिन और करक्यूमिन, तो ये यहाँ पर थर्ड ऑप्शन हुआ। एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 146 से ये क्वेश्चन neet का फ्रेम किया गया था और हमारी बुकलेट में ये मनीष सर आपको बता रहे हैं।
सेम सर क्वेश्चन, क्वेश्चन के पूरी फीलिंग सेम है, not a correct match same है।
जी जी।
आप देखिए सर, जैसे यहाँ पे लेक्टिन दे दिया है बस, एवरिन ये भी क्या है, टॉक्सिन है, यहाँ पे रिसिन दिया हुआ टॉक्सिन, रिसिन टॉक्सिन से मैच भी कराया गया है और एवरिन को लेक्टिन बताया गया है जो कि गलत है।
हम्म, हाँ बस। जी जी।
तो ये मैच 100% कर रहा है सर।
जी definitely. Which of the following stages of meiosis involves division of centromere? ये एनाफेज 1 और एनाफेज 2 का मेन डिफरेंस है। एंड
लेकिन सर इस बार बच्चों को कम कंफ्यूजन हो, एनाफेज याद रहे, सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा जो एनाफेज है।
हम्म, बस इसमें तो एनाफेज ही दिया हुआ है, तो एनाफेज 1 और एनाफेज 2 का कोई कंफ्यूजन ही नहीं, एनाफेज 2। और ये देखें हैं हमारे बुकलेट से किस तरह मैच कर रहा है।
तो सर ये बुकलेट का जो क्वेश्चन नंबर 73 पे है उसमें डायरेक्ट दिया है कि anaphase 2 ऑफ मियोसिस 2 में क्या होगा।
जी
तो इसमें हो जाएगा splitting of centromere allowing the sister chromatid to move towards opposite pole. पूरी मैचिंग 100%
डेफिनेटली एग्जैक्टली मैच कर रहा है। Now match list 1 with list 2, cell cycle and cell division से ये क्वेश्चन है। एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 163, 164। अभी तक हम लोगों को एक भी क्वेश्चन neet 2021 का नहीं मिला है जो एनसीईआरटी के पेज नंबर्स में ना मिल रहा हो।
थर्टी से बाहर ना, एग्जैक्ट
तो एग्जैक्टली वहाँ की लाइन से क्वेश्चन उठाए गए हैं और इस बुकलेट की भी खूबी यही है कि इसमें भी जो क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं वो सारे पेज वाइज, जैसा मनीष सर बता रहे हैं आपको, पेज वाइज, और उसमें आपका पेज नंबर भी मेंशन्ड है हर पेज पे कि इस पेज से इतने क्वेश्चन, इस पेज से जितने टाइप के क्वेश्चन बना सकते हैं वो सब इसमें आपको मिलेंगे।
पेज वाइज मैक्सिमम जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है हर पेज से क्वेश्चन बनने।
तो एस फेज, एस फेज में हम लोगों को जैसा पता ही है डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, तो ए का फोर्थ और जी टू फेज, जी टू फेज जो होगा ये proteins are synthesize in active phase, interval between mitosis and initiation.
sir एक मैचिंग से फिर हो जाता है सी का आपका inactive phase second,
हाँ very good. C is quiescent stage और इनएक्टिव फेज।
सिर्फ एक ऑप्शन में आपका रहेगा।
यस, एक ही ऑप्शन में ये दिया हुआ है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा
सर ये जो मैच कर रहा है हमारे क्वेश्चन बुकलेट के क्वेश्चन नंबर 23, 21 एंड 19 क्वेश्चन से।
19 से।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में सर आपका ये जो आपका जी नॉट फ़ेज़ है, cell that do not divide further exit किससे करेगी, कई बार आता है।
हम्म। इसमें पिछली बार भी कंफ्यूजन हुआ था, neet में 2020 में भी ये क्वेश्चन आया था और काफ़ी बच्चों का कंफ्यूजन हुआ था।
हाँ पिछली बार क्वेश्चन 2020 में
जिन्होंने एनसीईआरटी फोकस किया होगा उनका ये सही हुआ होगा, एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन्ड है ये।
सही। तो इसका सर देखिए जी वन को एग्जिट करता है, क्वेश्चन स्टेज में एंटर करता है, तो यानी आपका ये मैचिंग कर गया।
हम्म। हम्म।
और जैसे ही ये क्वेश्चन किसी बच्चे ने लगाया होगा आंसर तुरंत उसको मिल जा रहा है।
जी जी।
साथ ही साथ 21 से मैचिंग कर रहा है सर कि इसमें आपका रेप्लिकेशन एस फ़ेज़ में क्या है, जी वन में क्या काम हो रहा है, सेल डिवीजन सारे एनिमल सेल में, ये पॉइंट वाइज हम लोगों ने दिया हुआ है।
हम्म। बस।
और एक क्वेश्चन हमारा जो क्वेश्चन नंबर 19 है, ये आपका which are the following statement is not true about G one, जो जी वन के बारे
हम्म, जैसा उसमें जीवन जीवन फेज के बारे में पूछा गया, तो एग्जैक्टली क्वेश्चंस आप देख रहे हैं मैच कर रहे हैं। The fruit fly has 8 chromosome, 2 N in each cell, और पूछा गया during interphase of mitosis if the number of chromosome at G one phase is 8, what would be the number of chromosome after S phase. तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स के बारे में पूछा गया है, डीएनए के बारे में नहीं।
में नहीं
तो सबको पता है कि number of chromosome will remain same, तो यहाँ पर 8 का 8 ही रहेगा।
remains.
एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 163, 164 से फ्रेम किया गया था ये क्वेश्चन।
सर इसमें जो क्वेश्चन बना है 20 से मैच कर रहा है, एक अप्लाइड क्वेश्चन है, इसमें बस हमें ये पता होना चाहिए।
हाँ, तो ये अप्लाइड क्वेश्चन है, एग्जैक्टली डेटा तो आपका नहीं मैच कराया जा सकता है, बट कॉन्सेप्ट आपका, अगर ये कॉन्सेप्ट आपने समझा हुआ है तो आप इसको सही कर लोगे।
जैसे इसमें एक ऑप्शन दिया है even after S phase number of chromosome becomes double, तो गलत कराने की कोशिश की गई है, मतलब बच्चे को ये पता रहना चाहिए कि number of chromosomes remains same.
हाँ जी, chromosome will remain same. तो आपका सेम कॉन्सेप्ट पे ही ये क्वेश्चन दिया गया है हमारी बुकलेट में, और डेटा तो एग्जैक्टली नहीं मैच कराया जा सकता है।
नहीं
Which stage of meiotic prophase shows terminalization of chiasmata as its distinctive feature? तो last stage, terminal stage, diakinesis. तो ये 167 सेकंड और एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 168 से, क्वेश्चन नंबर 67 पेज नंबर 177 से।
सर ये जो मैच कर रहा है हमारे बुकलेट के क्वेश्चन नंबर 67 से मैच कर रहा है, और इसमें सर हम लोगों ने डायकाइनेसिस के बारे में क्या क्या होगा सारे पॉइंट दे दिया है।
जी जी,
इसका मतलब उस आंसर के अलावा भी अगर कुछ और पॉइंट रहता तो आप बता सकते
और क्या आपके एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपकी कवर हो रही है। Question number 40, the centrioles undergo duplication. तो जैसा कि सभी को पता है एस फेज में सेंट्रियोल अगर एनिमल सेल है तो सेंट्रियोल का भी डुप्लीकेशन होता है, प्लस हिस्टोन प्रोटीन्स की भी सिंथेसिस होगी, डीएनए का भी रेप्लिकेशन होगा।
हैं। यस सर।
तो ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और बुक्स में, बुकलेट में भी क्वेश्चंस आपके इसके मैच करेंगे।
तो सर ये मैच कर रहा है क्वेश्चन बुकलेट के क्वेश्चन नंबर 21 से, जो पहले अभी एक क्वेश्चन और ऐसा आया हुआ था उससे भी मैच कर रहा है।
जी जी हाँ,
तो इसमें देखिए एनिमल सेल में during S phase DNA replication भी होता है, साथ साथ सेंट्रियोल डुप्लीकेशन होता है।
तो आपकी पूरी इंफॉर्मेशन आपकी कवर की गई है क्वेश्चन में। Now next question, match list 1 with list 2, और यहाँ पर, अ, मैचिंग क्वेश्चन है ये।
कोहेजन, एडेजन, सरफेस टेंशन और गटेशन पे। तो आइए देखते हैं ये हमारे बुकलेट के क्वेश्चन से किस तरह से मैच कर रहा है।
सर ये जो मैच कर रहा है तीन क्वेश्चन से मैच कर रहा है। एक क्वेश्चन से मैचिंग इसलिए नहीं किया हम लोगों ने सर ने, इसके पीछे मोटिव था कि एक क्वेश्चन मैच कराने से बच्चों को एक लगता है सिर्फ एक ही क्वेश्चन था क्या।
जी। हम्म, हम्म।
तो सर जैसे क्वेश्चन नंबर 159, 160 और 141 से इसके, हालांकि आपका आंसर मैचिंग वाला एक ही से मिल सकता था।
जी, ऑप्शंस मैच कर रहे हैं।
तो पहला क्वेश्चन जैसे 159 से कोहेशन के बारे में पूरा दिया हुआ है और इसमें पूछा जैसे mutual attraction among water Molecule, आपकी एक मैचिंग से आंसर भी मिल के आ जा रहा है।
जी। जी। mutual attraction. जी, जी।
तो यानी ये क्वेश्चन ही अगर 159 आपने सॉल्व किया होता तो ये क्वेश्चन NEET 2021 का आपका 100% सही जाता।
जी, डेफिनेटली।
इसके बाद सर सरफेस टेंशन के बारे में क्या है, हाँ,
जो उसमें ऑप्शन पूछा गया वो भी इसमें यहाँ पे कवर किया गया नेक्स्ट क्वेश्चन में।
और ये सर ऑप्शन आपका गटेशन के बारे में दिया हुआ है,
जी, तो देख रहे हैं आप लोग सारे ही ऑप्शंस हमारे मैच कर रहे हैं।
मैच कर
Match column 1 with column 2, another matching question. Nitrococcus, Rhizobium, Thiobacillus, Nitrobacter. तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन से रिलेटेड बैक्टीरिया डीनाइट्रिफिकेशन वगैरह में यूज होते हैं। और ये एनसीईआरटी 1 के पेज नंबर 201, 202, 203 से फ्रेम किया गया है।
सर ये जो मैच कर रहा है क्वेश्चन बुकलेट से क्वेश्चन नंबर 118, 107, 108 से मैच कर रहे हैं। हालांकि मैचिंग वाला क्वेश्चन एक क्वेश्चन से भी हम लोग मैच करके दिखा सकते थे, लेकिन हर मैचिंग को मिलाने के लिए सारे क्वेश्चन दिखा रहे हैं।
और क्या? जी।
तो जैसे कि आपका नॉन लेग्यूमिनस प्लांट में कौन आपका करेगा।
जी।
इसके बाद सर आपका जैसे नाइट्रोसोमोनास हो गया, उसके बाद आपका नाइट्रोकॉकस के बारे में भी दिया है, थायोबैसिलस भी है आपका,
जी। जी। यस, तो सारे ऑप्शंस आपके कवर किए जा रहे हैं, सारे बैक्टीरिया यहाँ पे कवर किए गए हैं।
मैच कर रहे हैं। साथ ही साथ इसमें जैसे कन्वर्जन के बारे में दिया है, तो इसीलिए इससे related which of the following bacteria converts nitrite to nitrate.
जी। Yes, तो एग्जैक्टली आपके सेम कॉन्सेप्ट पे सेम मैचिंग सेम ऑप्शंस हमारी बुकलेट में भी हैं जो NEET में पूछे गए। The first stable product of carbon dioxide fixation in sorghum, sorghum में पूछा हुआ है और ये पेज नंबर एनसीईआरटी 1 218 219 से। और ये देखते हैं हमारी बुकलेट से किस तरह मैच कर रहा है।
सर ये मैच कर रहा है हमारे दो क्वेश्चन से, 179 एंड 186।
देखिए एग्जैक्टली सॉर्गम ही हम लोगों ने भी अपने बुकलेट में दिया हुआ है क्योंकि ये एनसीईआरटी में भी मेंशन्ड है।
हाँ, मेज एंड सॉर्गम। तो सर पहले तो हम लोगों ने ये याद करवाया कि आपका सॉर्गम कौन सा प्लांट है, फिर उसके बाद सी फोर का first stable product.
यस, यस, जी, Correct. Now we move to next question. Which of the following statements is incorrect? Incorrect statement के बारे में पूछा हुआ है। स्ट्रोमा लैमेली है photosystem 1 and lack NADP reductase. बहुत ही फेमस कॉन्सेप्ट। ग्रैना लैमेली है both photosystem 1 and photosystem 2। Cyclic photophosphorylation involves both photosystem 1 and photosystem 2। तो ये it only involves photosystem 1 not photosystem 2। बाकी तो मैचिंग कर रहे हैं, तो इनकरेक्ट पूछा हुआ है, थर्ड हुआ। और ये एनसीईआरटी 1 के पेज नंबर 211, 212, 213 से है।
क्वेश्चन नंबर 100, 200, 300, 406 और पेज नंबर 225 हमारी बुकलेट का, इस पे ये क्वेश्चन दिए हुए हैं जिससे ये मैच कर रहे हैं।
सर जो इसमें चारों ऑप्शन को हम लोगों ने हर क्वेश्चन से मैच करा दिया, जैसे कि स्ट्रोमा लैमली पहला क्वेश्चन है, क्या
जी, क्योंकि ये जहाँ पर भी इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम लोगों ने का और क्वेश्चंस को स्प्लिट कर दिया है उसको, ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से दिमाग में बैठ जाएं।
स्प्लिटेड फॉर्म में, राइट। जैसे पहला, पहले ऑप्शन को क्वेश्चन नंबर 102 सेटिस्फाई करता है स्ट्रोमा लैमली के बारे में, क्या बात सही है।
जी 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 जी
दूसरा जो ग्रेना में क्या है इसके बारे में।
जी
तीसरा सर स्ट्रोमा लैमली क्या कंटेन करेगा, और लास्ट में जो आपका साइक्लिक वगैरह है,
जी जी इस पे भी, इस कॉन्सेप्ट पर भी क्वेश्चन दिया हुआ है।
साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या होगा,
इवन वेवलेंथ वगैरह भी सब कवर की हुई है, तो पूरा कॉन्सेप्ट आपका लाइट रिएक्शन वगैरह सबका कवर हो जाएगा।
कंप्लीट मैचिंग करा।
Which of the following statement is incorrect? Incorrect statement के बारे में पूछा हुआ है और ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया था 232, 233 से, और ये हमारी बुकलेट में क्वेश्चन नंबर 71, 68, 70 और 69 से मैच कर रहा है।
सर इसमें भी हम लोगों ने कोशिश किया कि हर ऑप्शन को मैच कराने की कोशिश किया कि सिर्फ आंसर को नहीं,
जी जी, ताकि इस बुकलेट की आपकी ब्यूटी भी समझ में आए कि हाँ
ऑथेंटिसिटी आपको क्लियर हो जाए कि आ, आपका जो ये हर कॉन्सेप्ट हर पेज से जो भी मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो सकता है इसमें क्वेश्चन फ्रेम्ड है।
जी वो सब किए गए हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 71, ईटीएस के द्वारा प्रोटॉन ग्रेडियंट से कैसे एनर्जी मिलेगी।
जी
68 में सर आपका जब एक इलेक्ट्रॉन कैरियर से दूसरे इलेक्ट्रॉन कैरियर पे जाता है तो उसमें क्या होता है।
जी
तीसरा सर ड्यूरिंग ईटीएस कौन फाइनल एक्सेप्टर है उसकी तरह काम करता है, इसमें भी जैसे दिया हुआ है।
जी
और यहाँ पे देखिए सर जो आंसर था इनकरेक्ट पूछा गया है ना, तो यहाँ पे देखिए oxidation of one molecule of NADH and FADH2 क्या प्रोड्यूस करेगा, यानी जो आंसर आपका इस 69 सिर्फ इस एक क्वेश्चन से ही मैच कर जाता, लेकिन हम लोगों ने हर ऑप्शन को मैच करने की कोशिश की।
यस, वही तो आपके जो एडिशनल इंफॉर्मेशन भी है और सारे ऑप्शंस हमने मैच कराए हैं, ना कि सिर्फ एक option. The site of perception of light in plants during photo periodism is, तो ये हम लोगों को पता है लीफ है, और ये NCERT 1 page number 251, 252 से, और क्वेश्चन नंबर हमारा जो है ये बुकलेट का 112 पेज नंबर 256 पे दिया हुआ है।
सर ये जो क्वेश्चन है एकदम डिटो मैच है, क्योंकि the side ऑफ परसेप्शन ऑफ लाइट, लाइट या डार्क ड्यूरेशन आर द, तो लिप्स
एग्जैक्टली देखिए, तो जहाँ पर उन लोगों ने डायरेक्ट वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन पूछे हैं वो एग्जैक्टली हमारे से मैच कर रहे हैं, क्योंकि हमारा भी जो बुकलेट है वो पूरी की पूरी एनसीईआरटी पे ही बेस्ड है।
डायरेक्ट मैच कर
एनसीईआरटी 1 के लिए बुकलेट है ये, और इसी तरह से बुकलेट हमारी एनसीईआरटी 2 के लिए भी है।
टू के लिए।
The plant hormone used to destroy weeds, plant growth and development का क्वेश्चन है एनसीईआरटी 1 249 और ये मैच कर रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर 80 और पेज नंबर 253 से।
सर ये क्वेश्चन नंबर जो 80 है डायरेक्ट मैचिंग है, इसमें पूरा लाइन भी लिखा है कि, अ, मोनोकॉट को का किल करेगा कि डाइकॉट को किल करेगा, पूरा एग्जैक्ट।
जी जी हाँ, ये आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर रहा है।
हाँ राइट। तो इसमें सिर्फ वीड है, इसमें डाइकॉट मोनोकॉट के बारे में भी है, प्लस आपका टू फोर डी आंसर सामने है।
यस yes. Question number 50. Plants follow different pathways in response to environment or phases of life to form different kinds of structure. This ability is called. तो ये पेज नंबर एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 246 से फ्रेम किया गया था और क्वेश्चन नंबर 47 पेज नंबर 251 पे एग्जैक्टली यही ऑप्शन।
सेम क्वेश्चन सर, डिटो क्वेश्चन है, बस इन्होंने दिस एबिलिटी इज कॉल्ड है, हम लोगों ने एबिलिटी पहले लग दिया, एबिलिटी ऑफ प्लांट सेम पूरा, बाकी वो एनसीईआरटी की लाइन ही है, एग्जैक्ट लाइन है।
यस, ये बस एग्जैक्टली वही क्वेश्चन आपका दिया हुआ है।
तो ये sir ditto matching.
Yes. Now question number 51, succus entericus is referred to as. तो सक्कस एंट्राइकस इंटेस्टाइनल जूस, ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 262 से और ये हमारी बुकलेट का क्वेश्चन नंबर 61 पेज नंबर 263।
सर ये जो क्वेश्चन नंबर 61 है एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ डिटो मैचिंग है।
यस
देखिए सक्कस इंट्रिकस और इंटेस्टाइनल जूस आपके क्वेश्चन में ही इसका आंसर मिल गया, और प्लस ये कहाँ से सेक्रेट होगा, कैसा एपिथेलियम होगा, सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ।
यस, वेरी यस, वेरी वेल मैच्ड। यस, उसका फंक्शन, उसकी एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपको दी हुई है, एडिशनल पॉइंट्स भी कवर हो रहे हैं। Sphincter of Oddi is present at, और ये क्वेश्चन है एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 261 से और ये क्वेश्चन नंबर 33 हमारा मैच कर रहा है पेज नंबर 261 से।
तो सर ये भी 100% मैचिंग है।
यस,
आपका आंसर तो जो यहाँ का आंसर है वो हमारे क्वेश्चन फ्रेमिंग में, जैसे hepato pancreatic duct opens into duodenum,
वही इन्होंने ऑप्शन में दिया है, वो हम लोगों ने क्वेश्चन में पूछ लिया है, बाकी आंसर एग्जैक्टली वही है, कॉन्सेप्ट पूरा वही है।
राइट, कॉन्सेप्ट सेम।
Next question 53, the partial pressure of oxygen and carbon dioxide at alveoli, the site of diffusion are. तो पार्शियल प्रेशर 104 एंड 40 और फोर्थ ऑप्शन एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 272 क्वेश्चन नंबर 44 पेज नंबर 273 हमारा देखते हैं।
तो सर ये भी डिटो मैचिंग है।
जी
इवन इन्होंने जो भी वैल्यू दी है सारी वैल्यू को हम लोगों ने सामने लिखा हुआ है।
हाँ, इसमें जो आपके एडिशनल इंफॉर्मेशंस भी हैं, हर जगह सबका दिया हुआ है कि कहाँ पर कितना है।
एटमॉस्फेरिक, टिश्यू, एल्वोलाई आपका सारे हुए, राइट। तो अगर बच्चा इस क्वेश्चन को करता है तो इसको 100% याद हो जाता है, कई सारे बच्चे भूल जाते हैं।
जी yes, definitely. Select the favorable conditions required for the formation of oxyhemoglobin at the alveoli. तो ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व से रिलेटेड कॉन्सेप्ट से है ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 274 पे और क्वेश्चन नंबर 54 पेज नंबर 274।
ये मैचिंग भी सर आपकी डिटो मैचिंग है।
यस,
ऑक्सी हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन के लिए क्या क्या फेवरेबल है, इसमें एक लाइन में दे दिया है, इसमें हम लोगों ने तीन ऑप्शन करके ऑल ऑफ these answer कराने की कोशिश कर रही की है।
Yes, yes,
तो जैसे हाई पी ओ टू हो गया आपका, बाकी सारी कंडीशन क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा।
low PCO2, low HIN concentration, correct. Which enzyme is responsible for the conversion of inactive fibrinogens to fibrin? ये question body fluids and circulation से एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 281, पेज क्वेश्चन नंबर 76 हमारी बुकलेट का और पेज नंबर 284।
सेम डिटो मैचिंग है सर।
एग्जैक्टली वही, एग्जैक्टली मैच।
Fibrins are form by fibrinogen by the
तो जहां कहीं पर भी वन लाइनर क्वेश्चन है वो तो हमारी बुकलेट से एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं, एकदम डिट्टो वही लाइन, वही कॉन्सेप्ट्स, वही options.
100% मैच।
Persons with AB blood group are called as universal recipients. This is due to, और ये एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 280 से और क्वेश्चन नंबर 65, 66 पेज नंबर 283।
तो सर इसमें दोनों क्वेश्चन समझ लीजिए डिटो मैचिंग है।
यस
65 पे यूनिवर्सल रेसिपिएंट के बारे में कौन सा ब्लड ग्रुप है और उसमें कौन सी एंटीबॉडी किसमें नहीं पाई जाती, दोनों क्वेश्चन को।
जी, यस, तो दोनों ऑप्शंस इसमें कवर कर लिए गए हैं। Question number 57, erythropoietin hormone which stimulates RBC formation is produced by, तो ये जेजी सेल से है और यहाँ पर एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 339 से लिया गया ये, और क्वेश्चन नंबर 106 पेज नंबर 347।
तो सर एक क्वेश्चन तो एक तो आपका एक्सक्रीटरी से भी मैच करता है और हार्मोन से भी मैच करता है।
जी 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 हाँ
तो सर देखिए इसमें डायरेक्ट जो आपका आंसर है ये हमारा क्वेश्चन है, which हार्मोन secreted by, yes right,
जी हाँ, इन्होंने ये ऑप्शन में दिया हुआ है, हम लोगों ने इसको क्वेश्चन में कवर कर लिया है।
और जो इनका क्वेश्चन है वो हमारा आंसर है।
जी। Question number 58, chronic autoimmune disorder affecting neuromuscular junction leading to fatigue, weakening and paralysis of skeletal muscle. तो this we all know, this is myasthenia gravis, और ये NCERT 1 312 page question number 89 page number 322।
सर ये भी डिटो मैचिंग है 89 क्वेश्चन से पूरा दिया हुआ है आपका ऑटोइम्यून डिसऑर्डर सेम टाइप का,
Yes exactly, yes, affecting neuromuscular junction leading to fatigue, weakening, almost exactly वही।
same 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 question.
Question number 59, which of the following statements wrongly represent the nature of smooth muscle? So smooth muscle we all know that is, this is non-striated, involuntary, uninucleated. So these are involuntary muscles. Which of the following wrongly represents पूछा गया है यहाँ पर, और ये NCERT 1 104, 105 से, और हमारा ये क्वेश्चन 17, 54, 52, 51।
तो सर ये आपका पहला हो गया visceral muscles are also known as, उसको क्या कहला जाएगा, स्मूथ मसल होगा, नॉन स्ट्राइटेड होगा, इनवॉलंटरी होगा, ऑल ऑफ दिस। पहले ही क्वेश्चन से मैचिंग हो गई आपका। साथ ही साथ आपका स्केलेटन सिस्टम में जैसे कि matrix of cartilage, matrix of bone क्या है, ये सब भी आपका एडिशनल इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन में।
During muscular contraction which of the following events occurs? तो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के वक्त क्या होगा? H zone disappears, A band widens, A band will always remain constant, और यहाँ पर I band reduces in width, myosin hydrolyzes ATP, Z lines attached to actins are pulled inwards. तो सारे ऑप्शन करेक्ट हैं सिर्फ बी को छोड़ करके। और ये एनसीईआरटी 1 307, 308 से पेज नंबर से फ्रेम किया गया है। क्वेश्चन नंबर 45, 44 हमारी बुकलेट का मैच कर रहा है पेज नंबर 318 पे।
सर इसमें एक तो आपका ए बैंड वाइडेंस ये रिमेन्स कांस्टेंट रहता है, तो पहला क्वेश्चन 45 इससे मैच कर रहा है आपका।
यस यस Exactly
Which muscle contraction during muscle, आपका मसल कॉन्ट्रैक्शन समय कौन सा बैंड अपने लेंथ को रिटेन रखता है, तो मैं आपका मिल गया आंसर।
जी जी
साथ ही सर ये वाला आपका लाइन जेड लाइन वाला जो है, during muscle contraction Z line attach to these actins are pulled inward की आउटवर्ड ये करके है, तो इनवर्ड है तो हम लोगों को यहाँ पे फिल इन द गैप की तरह क्वेश्चन बनेंगे।
yes yes यस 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 एग्जैक्टली मैच कर रहा है। फिर match list 1 with list 2, locomotion and movement का स्कैपुला, क्रेनियम, स्टर्नम, वर्टिब्रल कॉलम, और ये पेज नंबर एनसीईआरटी 1 309, 310 और 311 से क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। और हमारे बुकलेट में ये क्वेश्चन नंबर 87, 80, 65 और पेज नंबर 321 और 319 पर है।
तो सर ये जो मैचिंग कर गई, पहला तो 87 क्वेश्चन में आपका जैसे कि खास करके कार्टिलेजिनस ज्वाइंट है उससे,
यस करेक्ट, वर्टिब्रल कॉलम
इसके बाद सर आपका फाइब्रस ज्वाइंट भी है उसके बारे में पॉइंट लिया गया है, साइनोवियल ज्वाइंट के बारे में भी पॉइंट लिया गया है, स्कैपुला उस साइड दिया है सर, ये देखिए स्कैपुला के ऊपर क्वेश्चन है कि लार्ज ट्रायंगुलर क्लब, साथ ही साथ फ्लैट बोन है तो फ्लैट बोन से भी मैचिंग हो गई आपकी।
जी, यस यस यस, स्कैपुला पे भी क्वेश्चन फ्रेम किया गया।
तो ये तीनों क्वेश्चन से आपकी पूरी मैचिंग होती है, एक क्वेश्चन से भी हम लोग आंसर कर सकते हैं सर।
यस करेक्ट, यस यस। तो आप देख रहे हैं कि एनसीईआरटी के बाहर से अभी तक एक भी क्वेश्चन नहीं फ्रेम किया गया है। पूरा का पूरा एनसीईआरटी 1 हम लोगों ने ऑलमोस्ट डिस्कस कर लिया है। इसमें अभी तक हम लोगों को एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं मिला जो एनसीईआरटी के बाहर हो, और ना ही हमारी बुकलेट से बाहर है।
हम्म।
बुकलेट से भी पूरे का पूरा मैच कर रहा है अभी तक तो जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए।
यस सर, ये आपका एनसीईआरटी सेकंड स्टार्ट होता है, तो 1 की पूरी मैचिंग हो गई हम लोगों की
यस, तो हम लोग 1 की पूरी मैचिंग कर चुके हैं। अब कल हम लोग एनसीईआरटी 2 का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे, तो वो भी आप लोग देख लीजिएगा कि हमारी बुकलेट से कितना मैच कर रहा है। जैसा मनीष सर ने आपको बताया था 95% क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं।
95, और अभी हम लोगों ने आपको 11th की 100% मैचिंग दिखाई सर।
जी जी।
साथ ही साथ बच्चों इस बुकलेट को आप ऑफलाइन न्यू लाइट इंस्टीट्यूट से परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे ऐप न्यू लाइट इंस्टीट्यूट ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे भी ये आपका बुकलेट पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल है, जहाँ से आप परचेज कर सकते हैं।
सो थैंक यू बच्चों, thank you for being with us, thank you for watching, have a great day, take care.
Bye bye बच्चों।